दोस्तो summer 2023 अभी खतम होने वाला है और बहुत सरे अनिमेज अभी बहुत सरे summer अनिमेज जो थे वो खतम होने ही वाला है और कुछ-कुछ अनिमेज के अभी लास्ट एपिसोड जो है वो बाकी है लेकिन आप लोग ऐसा मैं सोचिए कि इस साल के अनिमेज के जो सीजन है वो खत तो यह जो वीडियो होगा वो 5 ऐनिमेज के बारे में होगा बैं लोगे बहुतिए को पांछ एमेज में बने यहां पी बताऊ तो ब्レकर का भी Treasure दो फिट्यो नमबर पे जो the blessing of the Shield you'd a consig of the Shield दीरो मैं आप लोगों को बता हुआ गजिए जब मैंने इसका सीजन वन देखा था ना मैं इसके सीजन वन के ऊपर पूरा मुख हो गया था इतना अच्छा लगा था मैंने इसका सीजन वन जो है वो आड़ घंटें के अदर खतम कर दिया था आप लोग सोच सकते हैं कि इसका जो स्टोरी था इसका जो सब को स्टाप्र को बहुत अच्छा लगा था और यहां पर जो में चीज़ काम करता था ना वो है रिवेंज स्टोरी वो जो लड़की के ऊपर अपना रिवेंज देता है जैसे करके सीजन वन खतम होता है बहुत ही अच्छा है बहुत ही अच्छे खतरनाक बंदा है, सबसे पावरफुर बंदा है, वो देखके मुझको बहुत ही अच्छा लगाता और उसके बाद इसका आया था season 2 तो season 2 के लिए में बहुत साथ excited था, इसके जो trailers थे मुझको बहुत अच्छा लगाता लेकिन इसके बाद इसके लिए क्लाइमेक्स आया उसने season 2 को थोड़ा मोड़ा बचा लिया अच्छा ठीक ठाक था, चल जाएगा और उसके बाद इसका आनाउंस वह season 3 season 3 मेरे को पता नहीं कि क्या करेंगे वो लो क्या क्या करेंगे मुझको तो ऐसा लगता है कि season 2 की तरह भी इसको ही थोड़ा मतलब story मोड़ी ऐसे करके दिखा देंगे ऐसे करके लेकिन ठीक है, इसका season 1 मुझको बहुत अच्छा लगाता तो इसके लिए season 3 के लिए बहुत जादा excited हूँ और ये anime रिलिस होने वाला है October 6, 2023 को तो 4 नमबर पर जो anime है जिसके लिए मैं बहुत जाद excited हूँ वो है Tokyo Revengers तो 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 टूबी ओनिस, Tokyo Revengers का जब season 1 आया था वो मेरे को बहुत अच्छा लगाता इसका जो story था देखो मैं anime देखता हूँ story के लिए story मेरे लिए बहुत जादा important part प्ले करते है कुछ भी anime में और इसका जो story था वो मुझको इतना अच्छा लगाता है मैंने इसका season 1 दो दिन के अंदर खतम कर दिया था तो इसका तो plot twist था, इसका जो surprises था इसका जो main character था रखना का की ताके में जी वो ही मेरे को बहुत अच्छा लगाता है उसका जो character arc था वो मुझको बहुत अच्छा लगाता उसके बाद Mikey Kune, Raken Kune उनको characters यहां के बहुत ही अच्छे बहुत ही powerful characters है और season 1 मेरे लिए एक बहुत ही अच्छा season था इसके बाद आता है season 2, season 2 में उन लोगों ने वो जो Christmas arc है उसको adapt किया था तो to be honest तो season 2 मुझको अच्छा तो लगा था लेकिन इसका animation था वो बहुत ज़्या decrease कर गया था आप लोग अगर देखिए season 2 का animation वो बहुत खराब है Tokyo Revenges में सब कुछ ठीक है मैं आप लोगों को सब कुछ बताऊंगा ठीक है लेकिन यह जो animation यह लोग करते है न वो ऐसे ऐसा लगता है मुझे पता है मैंने इसका और यह आर्क एक बहुत ही ट्विस्टेट अर्क होने वाला है यहां पर नए करेक्टर्स आएंगे नए बहुत कुछ यहां पर दिखाया जागा हम लोगों को Tokyo Revenges के वर्ल्ट के बारे में यहां पर हनगा के ताके मिची का बहुत ही अच्छा करेक्टर डेवलम्मेंट होगा माइकी कुंग को दिखा जाएगा सब को दिखा जाएगा तो इसके लिए मैं सिजन 3 के लिए बहुत ज्यादा एक्साइट हो और दोस्तों आप लोग सिजन 3 को इंडिया में लीगली डिजनी ब्लस होस्टर पर देख सकते हो और अगर आप ल को दिखाए देगा कि मेरे चैनल का जो फर्ट वीडियो था वो था स्पाई एक्स फैमिली सिजन 1 का रिव्यू मैंने वह वीडियो वहां पर टाला था कि उस वक्त वह एनिमे ट्रेंड कर रहा था और दोस्तों आप लोग चाहो तो देख सकते हो वीडियो वहां बहुत इख पाई एक्स फैमिली अगर सिर्फ लॉइड और यॉर होते ना तो एक ठीक ठाक सा रोमेंटिक होता लेकिन और यहां पर जो जान डानने का काम करती है वो है आनिया चान आई मीन उसका कारेक्टर देख लेऊ है अगर आप लोगो कोंई डिप्रेशन है ना उसको देखोगे वो ऐसे वाकू वाकू करेगी आप लोग स्माइल करने लग लिटरली उसका जो इंतलो जो मतलब जो बचपना है और सबको जी रहा रहे हो इतना जाधा क्यूट इतना क्यूट बच्ची है वह उसको वह आई वह कहली मैं सरक देख सकते हो analy normalmente से Son तो आप लोग बोल सकते हूं कि सिजन वॉन में टोटल 24 एपिसोर्स ते और इसका स्टोडी आसे रैप आप हुआ था वह बहुत जादा एक्साइटमें देता है तो अभी जाके देखो यूस इंडिया और यूसिया चैनल पर यूटूब में आप लोगों मिल जाएगा वहां पर जाके अभी जाके देखो अगर आप लोग के मुव में ऐसा स्माइल चिपका देगा वह एनिमे ऐसा है वह एनिमे और दोस्तों में आप लोग यह बतना है नहीं हो कि इसी साल कि मैं कि मुझने लागा है कि एसके बार में बात नहीं कर रहा था कि सिसके जब इसका फर्स आविसों राया था वह बोल रहे था Так, प्रऩश अनेमे है त्रश नहीं मत देखो मत देखो ऐसा सब लोग बोल रहे ते लेकिन में यूट्यूब पार्टनर रह उसने आके एक दि तो जब मैंने इसका फर्स्ट एपिसोड देखा मेरे को ऐसा फील हुआ कि भाई यह तो बहुत ही अच्छा है नहीं मैं यार मतलब इसका जो मेन कारेक्टर है शीट कागे नू उसका जब एक्षिन आता है वो जब रियल वर्ल्ड में होता है तब उसने एक्षिन किया था मास् पैन के सबको बचा रहा था लेकिन एक एक्षिन के जलते वो मर गया था और उसके बाद वो रिंकाने ठोके अलग वर्ड में जा रही गया था जहां पर वो शाडव वना था यही स्टोड का जो सब प्लोड है लेकिन इसका जो सिजन वन है वो बहुत ही अच्छा है दोस्तो नाम है जो पोटेंशियल है वो हम लोग को देखने को मिल रहा था इसका सब कुछ अच्छा था और सबसे जो में चीज ताब वह इसका डायलोग से यार्ट वह मेंड करेंटर में पहुत दिखाता है लेकिन जब वो पावर्फुल मतलब अपने पावर में आता है उससे ज़ जीज़ने वोने अभी तक season 1 देख लिया है, last में जो fight होआ था, Iris, Beatrix vs. Seed वो जो fight था, वहाँ पे ये दो लड़किया बहुत कुछ ट्राइ कर रही है, बहुत कुछ मानने का ट्राइ कर रही है, लेकिन अपना shadow जो है, वो अपना savage बन्ता है, वो ऐसे बहुता है कि तुम लोग मेरा बाल भागा नहीं कर सकते हैं, कुछ भी कर लो, कुछ नहीं कर सकते ह हुआ है, जो उस character का confidence था, वो मेरे को इतना अच्छा लगा था, मैंने इसका season 1 है, वो दो दिन के अंदर खतम कर दिया था, पुरा, इतना अच्छा लगा था मेरे को, और दोस्तों, इसका season 2 के लिए भी मैं बहुत चाथा excited था, तो finally, इसका season 2 है, वो October 4, 2023 को डिकलने वाला है, और दोस्तों, मैं आप लोगों को यह highly recommend करूँगा, कि आप लोग जाके यह anime देख लो, यह बहुत ही अच्छा इसे का anime है, आप सभी लोगों को बहुत ही अच्छा लगे, इसके बाद जो first number पर anime है, वो कुछ season 2 है, इसका एक part आने बाला है, वो है attack on titan season 4, part 3, part 2, तो जोस्तों, इस anime के बाल में क्या बताना, यह anime तो सबको लिए बहुत ही favorite है, और इसका यह party, मतलब potential लगता है कि anime अब बन जाएगा, क्योंकि, attack on titanus का जो hype है, वो मैंने किसी भी anime के लिए नहीं देखा, यह मतलब, मैं आप लोगों को बोलूँगा, कि anime के दुनिया में, अ स्टोरी लाइन में, बहुत ही अच्छा स्टोरी लाइन है, और इसके लिए में बहुत ज्यादा excited हो, और वो लोगों ने यह भी कहा था है, कि यह जो episode होगा, मतलब यह जो special होगा, वो 90 minutes का special होगा, तो यहाँ पर attack on titanus का special होगा, तो यहाँ पर attack on titanus खतम है, खतम, एक द और हाजे में, इंटर्व्यू में उसके लिए मांप भी मांगा था, लेकिन यहाँ पर क्या है, कि बहुत लोग बोल रहे थे कि मांपा इसका एंडिंग चेंज कर देगा, बहुत कुछ कर देगा, लेकिन मुझको ऐसा लगता है, कि मांपा कुछ भी चेंज नहीं करेगा, क् अगर live action के दुनिया में breaking back top पे है, story के मामले में, rating के मामले में, तो मैं आप लोग को बोलूँगा कि attack content in anime के दुनिया में top पे है, story के मामले में, एक perfect story है, बहुत perfect story है, इसका आप रोग rating देख लो, IMDV पे 9.9, बहुत सरे episode का rating है 9.9, सोच तक तक तो इसका potential, अगर आप वो हो, यहोंने अभी तक attack content नहीं देखा, तो बहुत अच्छी चीज मिस करो, अभी जाके देखो, सब कुछ, chart season, part 2, part 30, सब कुछ जाके देख लो, बहुत अच्छ अनिमे है, तो इस anime के लिए बहुत जादा excited हूँ, और यह anime निकलने वाला है, November 6, 2023 को, तो इस तो यह था आज का video, आशा कर तो आप लोगों को यह video बहुत बसंदाया हूगा, आप लोग मुझे कमें सब्सक्राइब में जरूब बताने कि आपके कौन-कौन से 5 anime हैसा, इसके लिए आप बहुत अदा excited है, और इसका में second party बहुत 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 आप लोगों का कुछ भी नुक्सान लगे वाले कि मुझे को फइसा मिलेगा, मुझे को मोटिवेसा मिलेगा, आप लोगों के लिए और भी अच्छी anime content लाने के लिए, दोस्तों मिलते है एक नए वीडियो में, एक नए anime content दबतक के लिए, जय हिंद!